Hey guys welcome. आज हम इस वीडियो में जो है वो नत्थू धोबी जी के विषय में बात करेंगे। नत्थू धोबी जी स्वतंत्रता सेनानी, जिसको फ्रीडम फाइटर भी कहते हैं आप लोग, फ्रीडम फाइटर थे। बेसिकली हुआ क्या था कि जालियांवाला बाग जो मैसेकर हुआ था, तो जालियांवाला मैसेकर में बहुत सारे लोग जो है, अन्यंत्र लोग, बहुत सारे लोग मारे गए थे। बेसिकली ये सब भाग सकते थे, इनको मौका मिला था, ये सब जो है वो भाग सकते थे, लेकिन भागे नहीं। अंग्रेज सैनिक सिपाहियों के सामने अड़े रहे, डिगे रहे, अपने प्राणों का बलिदान दे दिया, लेकिन कभी भी जो है पीठ दिखाकर भागे नहीं। उन्हीं में से स्वतंत्रता शहीद अमर शहीद जो है वो एक है, जिनका नाम है नत्थू धोबी जी। यह धोबी रजक समाज से बिलोंग करते हैं, रजक समाज से आते हैं। कुछ मित्रों का एक ऐसा कंप्लेन रहता है, हमने इतिहास भी जो है नत्थू धोबी जी के विषय में जानकारी इकट्ठा करने के लिए काफ़ी प्रयत्न किया। कुछ जानकारी स्रोतों से हमें जानकारी मिला, विकीपीडिया पे भी हमने खोजा और वहाँ पे हमें सिर्फ तीन वन बाई हाफ जानकारी मिला, मतलब साढ़े तीन लाइन। ऐसा क्यों होता है? ये जो है वो हमारे कुछ समाज सुधारक या कुछ इतिहासकार, जो छोटे इतिहासकार हैं, जो इतिहास की मार्म को उस तरीके से नहीं जानते हैं, उनको लगता है कभी कि, कि शायद यह इसलिए हुआ क्योंकि धोबी समाज जो है उनका एक जो स्टेटस है आज की दौर में यदि हम देखें तो इस वजह से इन समाज का नत्थू धोबी जी के स्वतंत्रता बलिदान को इस तरीके से याद नहीं किया गया। कभी भी किसी भी इतिहासकार को चाहिए कि समाज की इतिहास यदि आप बता रहे हैं तो उसमें वैमनस्यता नहीं फैलाएं, दरअसल भाईचारगी समझें और जो आउट ऑफ इंडिया प्रोपेगेंडा है उस चीज़ को भी समझें। देखिए, यदि नत्थू धोबी जी के नाम नहीं आए तो आपको यह भी देखना है कि बहुत सारे ऐसे अनगिनत अनगिनत स्वतंत्रता बलिदान सेनानी हुए जिनका नाम भी नहीं आया। उनमें से हम चलते हैं एक जो है बिहार प्रांत में ही है, बहुत ही जो महात्मा गांधी के माने जाते हैं, यह चाणक्य थे जिनका नाम था राजकुमार शुक्ल। महात्मा गांधी का तो नाम आप लोग सुनते होंगे, बहुत अधिक सुनते होंगे, लेकिन नील की जो खेती होता था बिहार में चंपारण डिस्ट्रिक्ट में, तो सबसे पहले बिहार के चंपारण डिस्ट्रिक्ट में एक किसान वर्ग ही जो है वो अंग्रेज़ों के खिलाफ आंदोलन छेड़ दिया था। इस बात से यह बात जानकर आपको भी हैरानी होगा कि किस प्रकार से एक किसान, एक सामान्य वर्ग का किसान जो है वो अंग्रेज़ों की आंख में आंख डालकर सबसे पहली बार जो है वो बात किया था। और जो आप देखेंगे कि राजकुमार शुक्ल का नाम कहीं पर भी ज़्यादा नहीं आता है जितना महात्मा गांधी जी का आता है नील की सत्याग्रह या इस तरीके के आंदोलन में। लेकिन वहीं पर सेम टू सेम आप ऐसा भी देख सकते हैं कि नत्थू धोबी जी की भी विषय में ज़्यादा जानकारी इंटरनेट पे भी मौजूद नहीं है। और यह इसलिए है क्योंकि हमारी जो फैब्रिकेशंस है, जो सोशल फैब्रिकेशंस है, वो इस तरीके के आज सत्तर साल आज़ाद होने के बाद भी नहीं हुआ। इसमें कोई भी इतिहासकार जब लिखते हैं तो समाज के अंदर जहर न बोएं, क्योंकि जब यह लिखेंगे आप कि यह इतिहास इसलिए नहीं लिखाया क्योंकि नत्थू धोबी एक जो है वो दलित कम्युनिटी से बिलोंग करते थे, तो इस तरीके का जो है वो समस्या समाज में वैमनस्यता उत्पन्न करती है। इस तरीके की अवधारणा गलत है, यह भी बात हम स्पष्ट करना चाहते हैं। लेकिन दोस्तों, नत्थू धोबी जी की जीवन परिचय और उनकी योगदान कहीं से भी कम नहीं है।
नत्थू धोबी जी जिस प्रकार से सामाजिक और जो हमारा स्वतंत्रता का लड़ाई था उसमें उनका अमूल्य एक भागीदारी था और उन्होंने इस देश के लिए सर्वस्व निछावर किया, यह भी हम लोगों को जानने की आवश्यकता है। साथ ही नेशनलिटिक आइडिया, नेशनल सेंटिमेंट और एक यूनिटरी फॉर्म जो कहते हैं सोशल स्टेटस, उस तरफ आगे बढ़ना चाहिए। समाज को यह चाहिए कि जाति, मजहब, धर्म से ऊपर उठकर जो भी हमारे राष्ट्रीय आंदोलन में जिनका भी कंट्रीब्यूशन है उनके इतिहास को उजागर करें। न सिर्फ इस तरीके की वैमनस्यता समाज के अंदर कुछ इतिहासकार जैसे आज फैला रहे हैं, इवन नत्थू धोबी जी के विषय में जो जानकारियाँ दे रहे हैं और साथ में ये टैग लगा रहे हैं कि इसलिए ऐसा हुआ क्योंकि इसलिए ऐसा हुआ, तो यह गलत बात है। आज हम सब जानते हैं कि नत्थू धोबी जी या हो या तो फिर बुद्धराम चूहड़ा हो या तो फिर मंगल मोची हो या तो फिर दुलियाराम धोबी हो आदि कईयों ने इस स्वतंत्रता और जालियांवाला मैसेकर के शिकार हुए। तेरह धोबी समाज के लोग जो है जालियांवाला बाग में गिरफ्तार हुए थे और उन सबको कहीं ना कहीं फांसी पे लटकाने का तैयारी हो चुका था, यह भी जानने की आवश्यकता है। इस जालियांवाला बाग के मैसेकर को देखकर ऊधम सिंह ने सबसे पहले एक ऐसा शपथ ले लिया जो आज तक किसी ने भी शपथ नहीं लिया होगा। वो सीधा ब्रिटिश ब्रिटेन में जाकर जो है एक वहाँ के ऑफिसर्स को जो है हताहत कर दिए। इससे भी यह संकेत मिलता है कि समाज में उस समय में कोई ऐसा डिवाइड नहीं हो पा रहा था जितना कि समाज आज कहीं ना कहीं जाति धर्म मजहबों के नाम पे डिवाइड है। सो I hope कि आप लोगों को नत्थू धोबी जी के इतिहास जानकर इंपॉर्टेंट लगा होगा। तो हमारे चैनल पे नए हैं और यदि आप इक्वल आइज हैं, अर्थात आपकी नज़र में सब एक जैसा है, तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आगे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।